तो लास्ट वीडियो में हमने जयपुर के फेमस पैलेसेस, म्यूजियम, हवा महल, जंतर मंतर के अलावा और भी ढेर सारी चीज़ें देखी, लेकिन इस वीडियो में हम देखेंगे जयपुर की मैग्निफिसेंट हिस्ट्री और उसके सबूत जयपुर के forts. So let's start our day. और दिन की शुरुआत इससे अच्छी और क्या ही हो सकती है।
गुड मॉर्निंग, आज है हमारे जयपुर में डे टू और हम लोग पहुंच गए राधा गोपीनाथ मंदिर में दर्शन करने। अगर आप लोगों ने मेरी वृंदावन वाली सीरीज फॉलो की है तो आपको पता होगा कि कैसे औरंगजेब के आक्रमण के दौरान सभी श्री विग्रहों को अलग अलग जगहों पर सुरक्षित किया गया था। राधा गोपीनाथ जी भी उनमें से ही एक हैं। तो चलिए हम लोग राधा गोपीनाथ जी के दर्शन करते हैं और डे टू को स्टार्ट करते हैं।
तो अभी हम जिस जगह पर खड़े हैं ये है जयपुर की पुरानी बस्ती या मुख्य बाजार और सामने ही है गोपीनाथ जी का मंदिर। गोपीनाथ जी का विग्रह भगवान श्री कृष्ण के परपौत्र वज्रनाभ जी के द्वारा बनवाए गए तीन विग्रहों में से एक है, जिनमें कहते हैं मुख श्री गोविंद देव जी के समान, वक्षस्थल श्री गोपीनाथ जी के समान और चरण कमल श्री मदन मोहन जी के समान है। गोविंद देव जी की तरह ही गोपीनाथ जी भी औरंगजेब के आक्रमण के दौरान कई अन्य जगहों पर ले जाने के बाद अंततः जयपुर में स्थापित किए गए। ये जयपुर के ऐसे ठाकुर हैं जिन्होंने अपने हाथों में घड़ी धारण कर रखी है। कहते हैं गोपीनाथ जी में प्राण बसते हैं। एंड यही चेक करने के लिए एक बार एक अंग्रेज पल्स से चलने वाली घड़ी लेकर आया एंड जब गोपीनाथ जी ने इसे धारण किया तो ये चलने लगा और जब जब उनके श्रृंगार के समय घड़ी को उतारा जाता तो वो घड़ी रुक जाया करती। गोपीनाथ जी की दिन में मंगला से लेकर स्वयं तक छह आरती होती है, जिसे देखने भक्तों की भीड़ उमड़ जाती है। मंदिर के दीवारों पे बहुत ही सुंदर सी चित्रकारी भी की गई है। ओवरऑल एक बहुत ही डिवाइन एक्सपीरियंस था। I will highly recommend कि अगर आप जयपुर आ रहे हैं तो गोपीनाथ जी के दर्शन जरूर करके जाएं। Now let's go to our next destinations.
तो हवा महल से बस लेकर अभी हम लोग पहुंच गए Amer fort. अगर हम लोग इसकी हिस्ट्री की बात करें तो 1592 ईस्वी में अकबर के नवरत्नों में से एक सवाई raja man singh ने इस फोर्ट का निर्माण करवाया था। हालांकि फोर्ट एक बार में बनके कंप्लीट नहीं हुआ था, इनके सक्सेसर्स ने इसका एक्सटेंशन का काम करवाते रहा है। जयपुर से पहले कछवाहा राजपूत लोगों की आमेर ही राजधानी हुआ करती, लेकिन बढ़ते आबादी के कारण जय सिंह जी ने जयपुर को अपनी राजधानी और निवास स्थान बनाया। तो हम लोग चलते हैं फोर्ट के अंदर और जानते हैं इससे जुड़े हुए इतिहास के बारे में।
Amer fort के लिए आप गाइड भी ले सकते हो, जिनके प्राइसेस स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहे हैं। जयपुर शहर की भीड़ भाड़ से दूर ये Amer fort ओल्ड सिटी में पड़ता है। Amer fort थोड़ी हाइट पे स्थित है, इसलिए आपको यहाँ तक पहुँचने के लिए थोड़ी चढ़ाई करनी पड़ेगी। अगर आप अपनी फैमिली के साथ हो या कैपेबल नहीं हो तो आप अपने पर्सनल व्हीकल या यहाँ मिलने वाली जीप के सहारे ऊपर तक भी जा सकते हो। साथ ही यहाँ आठ से ग्यारह बजे तक आप हाथी की सवारी करके भी फोर्ट तक पहुँच सकते हो। किसी जमाने में ये आमेर मीना जनजाति के राजाओं की राजधानी हुआ करती थी, जिन्हें एक हज़ार सैंतीस में कछवाहा राजपूत ने हराकर अपने अधीन कर लिया और 1727 तक यही उनकी राजधानी बनी रही। बाद में बढ़ते आबादी के कारण राजा जयसिंह टू ने जयपुर शहर को बसाया और उससे अपनी राजधानी बनाया। अभी आप जो बिल्डिंग देख रहे हो, बताया जाता है कि Amer fort के निर्माण से पहले जोधाबाई इसी बिल्डिंग में रहा करती थी और यहीं उनका जन्म भी हुआ था। साथ ही यहाँ आपको कई प्राचीन मंदिर भी देखने को मिलेंगे, जैसे कि ये मीरा मंदिर। कहते हैं इस ठाकुर जी की सेवा ही मीराबाई किया करती थी।
ऊपर में आपको फिफ्टींथ सेंचुरी की बद्रीनाथ जी का मंदिर भी देखने को मिलता है। आप देख सकते हो राजा ने पूरे ही आमेर किले को सुरक्षा की दीवारों से घेराबंदी करवा दी थी, जिसकी लंबाई टोटल 12 किलोमीटर की थी और उस पर उनकी सेना तैनात हुआ करते थे और in case of any attack वो दूर से ही आते दुश्मनों को देखकर शहर में इंटीमेशन दे सकते थे। इस गेट का नाम है भैरव गेट। आपको ये तो पता ही होगा कि जहाँ जहाँ माँ काली विराजमान होती हैं वहाँ बाहर में भैरव बाबा भी विराजमान होते हैं। इस किले में भी माँ काली का मंदिर है जिसे हम आगे देखेंगे। अभी हम जिस गेट से एंटर कर रहे हैं इसे कहते हैं चांद पोल गेट। चांद क्योंकि मून की लाइट सबसे पहले इसी से आती थी। दरबार में नॉर्मल लोग भी इसी गेट से एंटर किया करते थे। एंड सामने ही मुझे देखने को मिलता है सूरज पोल गेट, जहाँ पर हाथियों के साथ राजा एंटर किया करते थे। सलमान खान की मूवी वीर के कुछ सीन्स इस जगह पर भी शूट किए गए हैं। इसे जलेब चौक कहा करते थे एंड उस टाइम पे इसे एक परेड ग्राउंड के रूप में इस्तेमाल किया जाता था। इस गेट को कहते हैं सिंहपोल। राजा इस जगह पर खड़े होकर अपनी सेना की सलामी लिया करते थे। इस सिंहपोल दरवाजे से ही राजा अपने महल में एंटर किया करते थे और उसके बगल में आप एक रैंप देख पा रहे होंगे। इस रैंप के सहारे ही रानियों की पालकियों को ऊपर ले जाया जाता था। ऊपर में माँ काली का मंदिर भी है और मंदिर होने के कारण महल के इस पार्ट तक एंट्री फ्री है। अब हम लोग चलिए टिकट लेते हैं और चलते हैं किले के अंदर। Amer fort का ticket for Indians is hundred and two rupees, for Indian students it is twenty two rupees, for foreigners it is five hundred and two rupees and for foreigner students it is one hundred fifty two rupees, जिसके लिए आपको एक वैलिड आई कार्ड अपने साथ रखना होगा। ये आप जो दरवाजे देख रहे हैं ये उन राजाओं के समय के ही हैं। इस पे सागवान की लकड़ी यानी टीक वुड का इस्तेमाल किया गया है। ये ताला जो आप देख रहे हो ये भी उस समय का ही है, आज भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। सुबह में इसे खोला जाता है और शाम को इसे लगा दिया जाता है। इसकी चाबी 9 इंच की है, जिसमें 3 इंच हैंडल में रहती है और 5 इंच इसके अंदर चली जाती है। तो अगर हम इसे सुरक्षा के नजरिए से देखें तो सागवान की लकड़ी से बने हुए दरवाजे और इस पे लगे हुए मजबूत ताले अच्छी सुरक्षा प्रदान किया करते थे। तो सिंहपोल द्वार से अब हम एंटर कर गए हैं Amer fort के सेकंड कोर्टयार्ड में, जिसे दीवाने आम भी कहा करते थे। इस दीवाने आम में पहले जनता दरबार लगा करता था। राजा सामने बैठते थे, बीच में मिनिस्टर्स बैठा करते थे और बाहर की ओर आम जनता बैठा करती थी। इस जगह पर बैठकर राजा न्याय किया करते थे। यहाँ कुल मिला के आपको 48 स्तंभ देखने को मिलेंगे, जिनमें से 16 स्तंभ उजले संगमरमर के हैं और बाकी के 32 पिलर रेड सैंडस्टोन से बने हुए हैं। और हर एक पिलर पे आपको हाथी बना हुआ दिखेगा, जिसे शक्ति का प्रतीक भी माना जाता था। इसके सामने वाला हॉल सवाई राम सिंह जी के समय बनाया गया था, जिन्होंने इसे बिलियर्ड्स खेलने के लिए बनवाया था। दीवाने आम के सामने वाले गेट को कहते हैं गणेश पोल गेट और ये गेट महाराजाओं को अपने प्राइवेट रेसिडेंस में प्रवेश करने के लिए इस्तेमाल में लाई जाती थी। इसके द्वार पे आपको गणेश भगवान की प्रतिमा दिखाई देती है। पहले कोई भी घर किला का निर्माण होता था तो हिंदू सभ्यता के अनुसार गणेश जी की पेंटिंग गेट पे बनाई जाती थी। साथ ही इसके द्वार पे आपको बहुत ही खूबसूरत सी फ्रेस्को पेंटिंग्स भी देखने को मिलेंगी। फ्रेस्को पेंटिंग्स सब्जियों को सुखाकर उसके रंगों से बनाई जाती थी एंड ये पेंटिंग्स 300 साल पुरानी है, लेकिन आप बिलीव नहीं करोगे ये आज भी नई ही लगती है। गेट के ऊपर बना हुआ है सुहाग मंदिर, जिस जगह पे रानियां बैठकर जालियों के सहारे पब्लिक मीटिंग्स को देखा करती थी। पहले के समय में पर्दा सिस्टम था, इसलिए जालियां कुछ इस प्रकार से डिजाइन है कि रानियां तो सब कुछ बाहर देख लिया करती थी, लेकिन बाहर से कोई भी लोग रानियों को नहीं देख सकता था। साथ ही जब कभी राजा युद्धों से विजयी होकर लौटते थे तो रानियां ऊपर से फूलों की वर्षा कर उनका स्वागत किया करती थी। दीवाने आम से लगे हुए बिल्डिंग को कहते थे 27 कचहरी। उस टाइम पे राजा के अंदर 27 रजवाड़े हुआ करते थे और सभी रजवाड़े राजा को कर दिया करते थे। तो इस जगह पे उन सभी रजवाड़ों के अकाउंट्स का लेखा जोखा किया जाता था। कचहरी को पिलर्स की मदद से 27 भागों में बांटा गया है, जिसमें अलग अलग विभाग के लोग बैठकर अकाउंट्स को मेंटेन किया करते थे। कचहरी के किनारे से ही फोर्ट के सामने का बहुत ही शानदार सा नजारा भी देखने को मिलता है। आप सामने जो गार्डन देख रहे हो इसे कहते थे केसर क्यारी या सैफरन गार्डन। raja man singh ने कश्मीर से केसर मंगवाकर यहाँ लगवाना चाहा, लेकिन वो इसे यहाँ लगवाने में सफल नहीं रहे क्योंकि इसे एक ठंडे वातावरण की जरूरत थी। इसलिए उन्होंने इसके चारों तरफ एक झील का निर्माण करवा दिया जिसे आज माउठा झील के नाम से जाना जाता है। साथ ही उन्होंने इस क्यारी को खसखस से घेर दिया ताकि ठंडी ठंडी हवाएं इस जगह पर आते रहें। मूवी जोधा अकबर का गाना जश्न बहारा में ऐश्वर्या राय के कुछ सीन्स इस जगह पर फिल्माए गए हैं। केसर क्यारी के बगल वाले गार्डन को कहते हैं दिलाराम बाग। raja man singh जी ने इस बाग को बनाने के लिए जिसे काम सौंपा था उसका नाम था दलाराम। इसके नाम पर ही इसका नाम दलाराम बाग रखा गया। मुगल बादशाह अकबर भी जब पहली बार आमेर आए तो उन्होंने इसी जगह पर आराम फरमाया था और इसे कहा दिल आराम बाग, अर्थात दिल को सुकून पहुंचाने वाला बाग। तब से ही इसका नाम दिल आराम बाग रखा गया। अगर आप खाते हुए वीडियो को देख रहे हैं तो skip the video for ten seconds, क्योंकि अब मैं दिखाने वाला हूँ पहले के जमाने के शौचालय। तो पहले के जमाने में कुछ ऐसे टॉयलेट्स हुआ करते थे एंड सारे वेस्ट मटेरियल इसके बगल वाले कमरे में चली जाती और वहां से इसकी सफाई की जाती थी। अब हम लोग चलेंगे हमाम घर की ओर। हमाम एक टर्किश वर्ड है जिसका मतलब होता है स्नान घर। इस स्नान घर को राजा अपनी रानियों के साथ स्नान करने के लिए इस्तेमाल किया करते थे। उस समय इलेक्ट्रिक गीजर या सिलेंडर तो होता नहीं था। अगर लकड़ियों का इस्तेमाल कर पानी गर्म करते तो सारा कमरा धुआं धुआं हो जाता है। इसीलिए पानी गर्म करने के लिए आपको यहाँ पर एक उस जमाने का ही एक गीजर देखने को मिलेगा। इसमें कॉपर की प्लेटिंग की गई है। यहाँ लकड़ियाँ जलाई जाती थीं जो कि कॉपर के प्लेट्स के साथ कांटेक्ट में रहती थी और इसके पीछे ही एक टैंक था जिसमें पानी गर्म हो जाया करता था और धुआं भी इस जगह से बाहर निकल जाया करता था। आप देख सकते हो इस जगह पे दो टैंक्स बने हुए हैं। इसमें गर्म पानी होता था और दूसरे वाले में ठंडा पानी होता था। इसमें बने हुए छेद के मदद से गर्म और ठंडे पानी को मिलाकर टेम्परेचर कंट्रोल किया जा सकता था और इन नालियों की मदद से पानी हमाम घर तक पहुंच जाया करता था। राजा जयसिंह अपनी रानी के साथ यहाँ स्नान किया करते थे एंड क्योंकि ये थोड़ा गहरा है, ये स्टेप्स चढ़ने और उतरने के लिए बनाए गए थे। इसमें चंदन, इत्र और गुलाब डाला जाता था ताकि नहाने वाला जल सुगंधित रहे। हमाम घर के दीवारों को पांच मटेरियल्स का उपयोग करके बनाया गया था। दाल, मेथी, गुड़ का पानी, नेचुरल गोंद और मुल्तानी मिट्टी। इन सारी चीजों को लाइम के साथ मिलाकर दीवारों पर चुनवाई गई थी। इसकी तासीर ऐसी होती थी कि ये सर्दियों में गर्मी और गर्मियों में सर्दी का अनुभव करवाती थी। स्नान करने के पश्चात रानियां इस जगह पर ही तैयार हुआ करती थी। अब हम एंटर कर रहे हैं amer fort के तीसरे कोर्टयार्ड में, जो कि है दीवाने खास। किले के इस हिस्से में राजा अपने खास मेहमानों और दूतों से मिला करते थे। इस जगह पर ही है वर्ल्ड का सबसे बड़ा शीश महल। इस खूबसूरत से शीश महल को जय मंदिर भी कहते हैं क्योंकि इसका निर्माण जय सिंह जी ने करवाया था। महल में लगवाए गए सारे शीशे बेल्जियम से मंगवाए गए थे क्योंकि बेल्जियम ही उस समय सिर्फ शीशे को एक्सपोर्ट करता था और यहीं के कारीगरों की मदद से इस सुंदर से शीश महल का निर्माण करवाया गया। ये छत के ऊपर आपको गोल्डन कलर दिखाई दे रहा होगा, ये पूरा सोने का काम है। पत्थरों को काट काट के इन शीशों को इनमें फिक्स किया गया था। सर्दियों में इसे बेडरूम के रूप में इस्तेमाल किया जाता था।
और यहाँ मशालें जलाई जाती थी। ये सारे ग्लासेस कनकेव ग्लासेस हैं। मसालों की रोशनी जब इन पे पड़ती थी तो ग्लासेस की रिफ्लेक्शन से सारा महल जगमगा उठता था। राजा जयसिंह की एक रानी का बेडरूम दाईं तरफ और दूसरी रानी का बेडरूम बाईं तरफ है। बीच में कॉमन हॉल हुआ करता था और उसके पीछे भोजनशाला हुआ करता था। पहले ये कॉमन हॉल टूरिस्ट के लिए खोला हुआ था, लेकिन लोग इसके शीशे को उखाड़ने लगे थे, इसलिए अब इसे स्थायी रूप से बंद कर दिया गया है। अब हम जिस जगह पे खड़े हैं इसे कहते हैं सुहाग मंदिर। राजा जब कभी बाहर जाते थे तो रानियां इस जगह पर ही बैठकर उनकी प्रतीक्षा किया करती थी। जैसा मैंने आपको पहले भी बताया कि राजा जब कभी युद्धों में जाया करते तो रानियां यहाँ पर बैठती, उनका इंतजार करती और जब राजा युद्ध में विजयी होकर लौटते हैं तो यहाँ से वो फूलों की वर्षा कर उनका स्वागत किया करती थी। इसके सामने जो बिल्डिंग है उसका नाम है जस मंदिर। ऊपर बने हुए डोम है जिसपे पानी की टंकी है। ये टैंक्स कॉपर की एक पाइप से कनेक्टेड है जिसके ऊपर खसखस टांगा जाता था और इसके पाइप पे कई छोटे-छोटे छेद किए जाते थे ताकि खसखस गीली हो जाए और इससे आने वाली हवा ठंडी होकर के आए। इसलिए इस जस मंदिर को गर्मियों के समय में भी प्राइवेट ऑडियंस हॉल के रूप में इस्तेमाल किया जाता था। शीश महल के सामने ही एक गार्डन है जो कि मुगल शैली के अनुसार चार बाग प्रणाली के द्वारा बनवाया गया है। सभी पौधे आपको यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट ज्योमेट्रिकल शेप्स में देखने को मिलेंगे। अब हम आ गए हैं दीवाने खास के अंतिम हिस्से में जो कि है सुख मंदिर, जिसे पैलेस ऑफ प्लेजर के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ आपको दीवारों पे कई खाने देखने को मिलेंगे जिसका उपयोग दीपक को रखने के लिए किया जाता था। किले के इस हिस्से को संगमरमर का उपयोग करके बनाया गया है। साथ ही इसके ऊपर बहुत ही सुंदर सी चित्रकारी की गई है। इस जगह को दिन के समय में शाही परिवार के द्वारा आराम करने के लिए उपयोग में लिया जाता था। ऊपर बने हुए टैंक से इस नाले के रास्ते पानी आता था। इससे इस जगह पर गर्मियों में भी ठंडक बनी रहती थी।
यहाँ छत पे कुछ कड़े लगे हुए आप देख पा रहे होंगे जिनमें झूले को टांगा जाता था और रानियां इनमें झूला करती थी।
इस बिल्डिंग के दरवाजे चंदन की लकड़ी से बनाए गए हैं और इसके ऊपर आइवरी यानी हाथी के दांतों का वर्क किया गया है। लोग इसे डिस्ट्रॉय कर रहे थे, इसीलिए अब इसे ग्लास से कवर कर दिया गया है। यहाँ आपको व्हील चेयर भी देखने को मिलेगा। त्योहारों के समय महिलाएं काफी भारी कपड़े और जेवर पहना करती थीं तो उन्हें चलने में दिक्कत हुआ करता था, इसीलिए इन व्हील चेयर के सहारे उन्हें एक जगह से दूसरे जगह ले जाया जा सकता था। किले को घूमते हुए मुझे जो दिखा उससे मुझे बहुत दुख पहुंचा। लोग इनकी दीवारों पे अपना नाम लिख देते हैं और इसे गंदा कर देते हैं। आज हमारी प्राकृतिक धरोहरें बची हुई हैं जिससे हम अपने पास्ट से कनेक्ट हो सकते हैं। सो रैदर देन उसके बर्बाद करने के हमें इसे बचा कर रखना चाहिए। एनीवेज, अब हम लोग इस किले के फोर्थ कोर्टयार्ड में आ गए हैं जिसका नाम है जनाना महल। राजा मान सिंह 1589 से 1614 तक राजा रहे थे और उनके द्वारा इस कोर्टयार्ड में राजा मान सिंह पैलेस और रानियों के लिए बनाए गए कमरे देखने को मिलते हैं। राजा मान सिंह जी की 12 रानियां थी और उनके लिए उन्होंने 12 अपार्टमेंट्स बनवाए थे। यहाँ आपको हर एक अपार्टमेंट में आपको एक बड़ा सा हॉल देखने को मिलेगा। यहाँ हुआ करता था रानी का बेडरूम। ये कमरा रानी का किचन हुआ करता था जहाँ रानी भोजन बनाया करती थी।
जैसा कि मैंने आपको बताया कि सभी रानियों के लिए बारह अलग-अलग अपार्टमेंट्स बनाए हुए थे, इसीलिए किसी भी रानी को दूसरे के अपार्टमेंट में जाने की अनुमति नहीं थी। कोर्टयार्ड के बीच में एक इमारत है जिसे कहा जाता है बारह दरी। अगर रानियों के बीच कोई परेशानी हुआ करती थी तो उन्हें बारह दरी में बुलाया जाता और राजा बीच में बैठकर उसका समाधान किया करते थे। इस जगह पे पुरुषों का प्रवेश वर्जित था और इसलिए ही इसे जनाना महल या जनाना ड्योढ़ी भी कहा जाता था। इस जगह ही raja man singh का महल भी है। राजा इसी जगह पर रहते हैं और यहाँ एक गैलरी बनी हुई है जिसमें सभी रानियों के महलों में जाने के लिए एक एक सीढ़ियाँ बनी हुई हैं, जिससे बिना दूसरी रानियों को पता लगे वो किसी भी रानी के पास जा सकते थे। Amer fort में मुझे एक यूनिक चीज़ दिखा। इस फोर्ट में सीसीटीवी है, तो अगर आप घूमते हुए थक गए हो तो आप खुद को यहाँ रिचार्ज भी कर सकते हो। सुरक्षा की दृष्टि से पहले किलों में सुरंगें बनाई जाती थी ताकि अगर कभी किले पर आक्रमण हो तो राजा अपने परिवार के साथ सुरक्षित जगह यहाँ से निकल सके। इसी तरह Amer fort में भी कई सुरंगें बनाई गई हैं जो कि अलग-अलग जगहों पर खुलती हैं। उनमें से ही एक सुरंग jaigarh fort को भी जाता है।
अभी मैं हूँ उस सुरंग में जो आमेर किला को जयगढ़ किला से जोड़ती है। जयगढ़ किला का बेसिकली निर्माण हुआ था आमेर किला की सुरक्षा करने के लिए। जयगढ़ किला हिल टॉप पे सिचुएटेड है, तो वहाँ से देखा जा सकता था अगर कोई अटैक होने वाला हो आमेर किला पे, सो that राजा और उसकी रॉयल फैमिली इस सुरंग के माध्यम से जयगढ़ किला में पहुँच सके और वहाँ सेफली रह सके। वैसे भी राजा और उनके परिवार आमेर किला में रहा करते थे और सारी सेना रहा करती थी जयगढ़ किला में, और in case of any attack राजा अपने फैमिली के साथ जा सकता था जयगढ़ किला में। तो चलिए हम लोग दिखाते हैं आपको टनल कैसा है और चलते हैं जयगढ़ किला इस टनल के माध्यम से। गाइस चढ़ाई बहुत ज़्यादा है, सांस थोड़ा हेवी होने लगता है क्योंकि मुझे थोड़ा हैबिट भी नहीं है चलने का, बट ठीक है चलिए चलते हैं। ये भी एक एक्सपीरियंस ही है। आप देख सकते हो मैं आगे भी अकेला, पीछे से भी कोई नहीं आ रहा है, मैं टोटली अकेला हूँ इस रास्ते पे।
लगभग डेढ़ किलोमीटर की सुरंग क्रॉस करते ही अब हम चलते हैं इससे बाहर, और इससे बाहर निकलते ही jaigarh fort का एरिया स्टार्ट हो जाता है। अगर आप बाइक से हो तो आप Amer fort के साथ वाले रास्ते से ही jaigarh fort पहुंच सकते हो, लेकिन अगर आप फोर व्हीलर या ऑटो से हो तो जल महल से jaigarh fort के लिए एक रास्ता जाता है, उससे आना होगा। आमेर टू जयगढ़ जर्नी में पूरे रास्ते आपको अरावली रेंजेस के बहुत ही शानदार नज़ारे देखने को मिलेंगे।
So after a small trek हम लोग पहुंच गए हैं jaigarh fort में। इसका निर्माण आमेर किला की सुरक्षा के लिए किया गया था और यहाँ पर इंडिया ही नहीं, एशिया ही नहीं, वर्ल्ड का सबसे बड़ा तोप है। तो चलिए हम आप लोग को दिखाते हैं।
Entry ticket for Jaigarh Fort is one fifty rupees for Indians and two hundred for foreigners. Prices यहाँ आपको थोड़ा ज़्यादा लग रहा होगा because city palace की तरह ही इसे आज भी गवर्नमेंट के बजाय जयपुर की रॉयल फैमिली ओन करती है। अब हम जिस Jaigarh fort की ओर जा रहे हैं, ये फोर्ट अपनी दुनिया के सबसे बड़े जयवान तोप के लिए मशहूर है। साथ ही यहाँ पर आपको तोप बनाने का कारखाना भी देखने को मिलेगा, जो कि आपने शायद ही पहले कभी देखा होगा। इस जगह पर ही है खुफिया तहखाना, जो कि एक पानी के टांके के नीचे बनाया गया है। कहते हैं मान सिंह द्वारा लूटा गया सारा खजाना इसी में बंद था। आमेर किला का निर्माण करवाने वाले raja man singh ने सभी रियासतों से इकट्ठा की हुई संपत्ति को छुपाने के लिए चील का टीला नामक पहाड़ी को चुना था और उन्होंने सोलहवीं शताब्दी में इस किले का निर्माण कार्य शुरू करवा दिया था। बाकी का काम सवाई जयसिंह टू ने आमेर किला की सुरक्षा के लिए करवाया था और साल सत्रह सौ छब्बीस में यह किला पूरा बनकर तैयार हो गया था। तो Jaigarh fort में सबसे पहले हम पहुंच जाते हैं सुभट निवास। राजा अपने सैनिकों के साथ इस जगह पर मिला करते थे। इसे मीटिंग हॉल भी हम कह सकते हैं। वैसे नॉर्मली राजा तो अपने परिवार के साथ Amer fort में रहा करते थे, लेकिन Jaigarh fort में उनकी सेना रहा करती थी। इस जगह पर वो अपनी सेना और अधिकारियों के साथ मीटिंग किया करते थे। राजा जयसिंह की सेना दस हजार लोगों की थी, जो कि इस जगह पर बैठते थे और राजा अपने अधिकारियों के साथ यहाँ बैठते थे। इस जगह पर आपको आज भी पुराने समय के लकड़ी से बने हुए कूलर्स, जी हाँ पहले कूलर्स लकड़ी के बनते थे। साथ ही ये है हाथी के ऊपर बैठने वाला हौदा और उसके बगल में ही है नगाड़े। नगाड़े एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट हुआ करता था। जब कभी कोई अनाउंसमेंट करना होता था तो ये नगाड़े बजाए जाते थे। इसके बाद हम पहुंचते हैं खिलवती निवास। इस जगह पे राजा अपने सेनापतियों के साथ मीटिंग करते थे और युद्धों की रणनीति बनाते थे। अब हम लोग आ गए हैं लक्ष्मी विलास। ये जगह राजाओं के मनोरंजन के लिए डेडिकेटेड था। यहाँ पपेट शो यानी कठपुतलियों का डांस हुआ करता था। आप देख सकते हो राजाओं का इस जगह आसन लगा हुआ है। Jaigarh fort में आपको कई पतले से और भूल भुलैया से रास्ते भी देखने को मिलेंगे, जिनमें आप एक दो बार तो कंफ्यूज हो ही जाओगे कि आप कहाँ से आए हो और आपको किधर जाना है। सुरक्षा के दृष्टि से भी ये एक अच्छा डिसीजन था, क्योंकि अगर कभी आक्रमण हुआ किले पे तो सैनिकों को इन गलियों में घेरा जा सकता था। अभी हम जिस पार्ट में आए हैं इसे कहते हैं ललित मंदिर। ये राजाओं का समर पैलेस या गर्मियों में रहने का स्थान भी हुआ करता था। अभी के टाइम पे आपको अंदर में हाथियों के ऊपर बैठने वाले हौदे रखे हुए मिलेंगे। इन्हें हाथियों के बैक पर फिक्स कर दिया जाता था। इनमें से कुछ सिर्फ राजा के और कुछ दो लोगों वाले, मतलब राजा और रानियों द्वारा यूज किए जाने वाले हौदे हैं। ललित मंदिर के सामने ही महाराजा ने शाम के नज़ारे देखने के लिए ये हिस्सा बनवाया था। ये सागर तालाब था। हाथियों के द्वारा इस जगह तक पानी लाया जाता था, फिर बाल्टी को रस्सी के सहारे फंसाकर पानी को ऊपर खींच लिया जाता था। इसके बाद हमें देखने को मिलता है एक गार्डन एरिया, जिसे भी चार बाग प्रणाली के द्वारा ही बनवाया गया है। और इसके बगल में ही है आराम घर, जहां पर राजा अपनी रानियों के साथ बैठकर गार्डन में होने वाले कार्यक्रमों को देखा करते थे। तो अब हम विलास मंदिर में प्रवेश कर गए हैं और इस जगह को महारानियों के निवास के रूप में बनाया गया था। इसके बीच में एक हॉल है और दोनों तरफ एक एक बेडरूम बने हुए हैं। रानियां इस जगह पर बैठकर होने वाले कार्यक्रमों का आनंद लिया करती थीं। आप देख सकते हो ये कितनी खूबसूरती के साथ बनाया गया है। यहाँ पे एक जालीनुमा दीवार और उस पे एक छोटी सी खिड़की बनाई हुई है, जिसकी मदद से रानियां Amer fort और अरावली रेंजेस के खूबसूरत नज़ारे भी देख सकती थी। इसके बाद आपको राजा और रानियों की भोजनशालाएं भी देखने को मिलती हैं।
आप यहाँ से Amer fort और आमेर सिटी भी देख सकते हो। जयपुर की संस्थापना से पहले आमेर ही कछवाहों की राजधानी भी हुआ करती थी। आमेर अब वर्ल्ड हेरिटेज सिटी में आता है। ये बहुत ही पुराना शहर है। इनफैक्ट कई घर तो अब यहाँ खंडर भी हो चुके हैं। राजा अपने परिवार के साथ Amer fort में रहा करते थे और उनकी सेना Jaigarh fort में रहा करती थी। एंड क्योंकि ये थोड़ी हाइट पर है, ये बहुत ही अच्छा पॉइंट हुआ करता था सर्विलांस के लिए। एनीवेज, अब हम लोग फोर्ट के जिस पार्ट में जा रहे हैं वो अपने तोपों के कारखानों के लिए मशहूर है। यहाँ पे पुरानी बग्घियाँ रखी हुई हैं जिन पे भारी से तोपों को एक जगह से दूसरे जगह ले जाया जाता था। raja man singh ने जब अकबर के अफगान सैन्य अभियान को लीड किया था तब उन्होंने उस जगह से तोपों को बनाए जाने वाली टेक्नोलॉजी भी अपने साथ लेकर के आए थे और यहाँ पे उन्होंने तोप बनाने का कारखाना स्टेब्लिश किया। ये है बजरंग बांध तोप, जो कि काफी बड़ा तोप है। सबसे बड़ा तोप तो जयवान तोप है जिसे हम आगे देखेंगे, लेकिन ये भी आप देख सकते हो कितना बड़ा तोप है जिसे बग्घी के ऊपर रखा गया है। अभी हम आ गए हैं तोप के कारखाने में। आप देख सकते हो इस जगह ही तोपों के बैरल को ढाला या शेप दिया जाता था। जयवान तोप को भी इसी जगह बनाया गया है। पहले ये मिट्टी का सांचा बनाया जाता था, फिर इसके ऊपर मेटल या अष्टधातु के साथ हाई टेम्परेचर पर बैलों की मदद से शाफ्ट को घुमा घुमा कर इसके बैरल को शेप दिया जाता था। ये हुआ करता था भट्टी, जिस जगह पर मेटल या अष्टधातु को पिघलाकर एक्सल पर ले जाया जाता था। अभी हम उस सेक्शन में हैं जहां आपको तोपों को बनाने के लिए विभिन्न तरीके के औजार और बर्तन रखे हुए देखने को मिलेंगे। बढ़ई के औजार, लोहार के औजार, लोहार का सामान, डिफरेंट तरीके के पात्र, तोपों की कटर और भी मशीन्स देखने को मिलता है। अब हम पहुंच गए हैं Jaigarh fort के शस्त्रागार म्यूजियम में और यहाँ हमें अलग अलग समय में बनाए गए शस्त्र देखने को मिलते हैं, जैसे कि ये सोलह सौ बासठ में raja man singh के समय बनाई जाने वाली मच्छवान तोप। यहाँ सभी तोपों को अलग अलग नाम भी दिया गया है। ये है भैरवी तोप, जिसे सत्रह सौ अस्सी में जयसिंह जी के शासनकाल में बनाया गया था। और ऊपर रखे हुए हैं परसे, जिन्हें आपने भगवान परशुराम के हाथों में देखा होगा। इसके अलावा भी आपको उस समय के बंदूकें और तलवारें देखने को मिलती हैं। ये है डिफरेंट टाइप ऑफ एरोज और उसके नीचे है पचास केजी का वो गोला जिसका उपयोग जयवान तोप में किया जाता था। म्यूजियम के बगल में फोर्ट में ही एक शॉप भी है जहां पर आप ट्रेडिशनल राजस्थानी ड्रेस पहनकर कई पिक्चर्स भी क्लिक करवा सकते हो। Jaigarh fort के म्यूजियम को देखकर अब हम पहुंच गए हैं इस फोर्ट के सबसे बड़े पानी के टांके के पास। बारिश में पहाड़ी का पूरा पानी रेन वाटर हार्वेस्टिंग से इस टांके में आ जाया करता था। इस टांके का कैपेसिटी 60 लाख गैलन का था, जिसमें दस हजार सैनिक अगर रोज भी पानी पिए तो वो दो साल तक पानी पी सकते थे। चूना और फिटकरी के मदद से पानी को क्लीन करके इसे लंबे समय तक इस्तेमाल किया जा सकता था। कहते हैं इस पानी के टांके के नीचे ही एक तहखाना है जिसमें खजाना दबा हुआ था। उसमें यहाँ से एंट्री तो नहीं कर सकते, लेकिन लोग कहते हैं आमेर किला से एक सुरंग आती है जो सीधे तहखाने में ही खुलती है। मानते हैं अकबर ने जब अफगानों के खिलाफ सैन्य अभियान का जिम्मा raja man singh जी को दिया था, जिन्हें हराकर मान सिंह अपने साथ लूटा हुआ धन और खजाना लेकर आए थे और उसे इसी पानी के टांके के नीचे छिपा दिया था। उन्नीस सौ में इंदिरा गांधी के शासनकाल में इमरजेंसी के दौरान सेना के मदद से इस किले को घेरकर इसमें खजाने के लिए सर्च ऑपरेशन चलाया गया। सरकार खजाने के मिलने की पुष्टि तो नहीं करती, लेकिन खोज खत्म होने के बाद जयपुर दिल्ली एक्सप्रेस बंद कर दी गई और उस पर भारी मात्रा में सिर्फ और सिर्फ सेना के ही ट्रक्स गुजर रहे थे। अब हम जा रहे हैं Jaigarh fort में रखे दुनिया के सबसे बड़े तोप जयवान तोप को देखने। इस तोप का निर्माण महाराजा सवाई जयसिंह ने 1720 में करवाया था और किले के सभी तोपों की तरह इसे भी यहीं किले के कारखाने में बनाया गया था। आपको मैं बता दूं कि इस तोप को कभी युद्धों में इस्तेमाल नहीं किया गया, इसका उपयोग केवल एक बार ही किया गया है, वो भी केवल परीक्षण के लिए, और उसमें इसकी रेंज 35 किलोमीटर की पाई गई थी। उस समय इसका गोला चाकसू नामक जगह पर गिरा था, जहां तालाब का निर्माण हो गया था, जो कि आज भी गोलीमार तालाब के नाम से जाना जाता है। इस तोप का बैरल 20 फीट लंबा है और गाड़ी सहित इसका टोटल वजन 250 टन का है, जिसमें से 200 टन की गाड़ी है और 50 टन का बैरल है। जयवान तोप का बैरल अष्ट धातु का बना हुआ है ताकि इसमें जंग न लगे। साथ ही इतने बड़े विस्फोट से आयरन का बैरल फट भी सकता था, जबकि अष्ट धातु इसे अच्छी मजबूती प्रोवाइड करती है। जैसा कि आपको मैंने म्यूजियम में दिखाया कि इस तोप में एक बार में 50 किलो का गोला और 100 किलो बारूद इस्तेमाल किया जाता था। इसे जलाने के लिए 100 फीट की एक बत्ती बनाई गई थी और जिसे चलाने वाले सैनिक पास में ही बने एक टांके में कूद गए थे, सो that इतने बड़े धमाके से उनके कान के पर्दे न फट जाएं। जयगढ़ किले में हमें रेन वाटर हार्वेस्टिंग का बहुत ही शानदार सा नमूना देखने को मिलता है। पहाड़ों में होने वाले बारिश का पूरा पानी इन कैनाल्स के सहारे पानी के टांके में चला जाता था और इसे बाद में लंबे समय तक इस्तेमाल भी किया जा सकता था। तो Jaigarh fort एक्सप्लोर करने के बाद मैं निकल पड़ता हूँ Nahargarh Fort के लिए, लेकिन वहाँ पहुँचने के लिए तो मुझे कोई भी शेयरिंग ऑटो, टैक्सी या कन्वेंस मिलता ही नहीं है। Jaigarh fort से Nahargarh Fort का डिस्टेंस लगभग साढ़े पाँच किलोमीटर का है और इसके लिए हमें देने पड़े टू हंड्रेड इंडियन रुपीज। खैर, अरावली रेंजेस के सुंदर नज़ारे को निहारते हुए हम पहुंच गए Nahargarh Fort. Nahargarh Fort का एंट्री टिकट फिफ्टी टू रुपीज है इंडियंस के लिए, ट्वेंटी टू रुपीज है इंडियन स्टूडेंट्स के लिए। For foreigners it is two hundred and two rupees.
Jaigarh fort से ऑटो लेकर हम लोग पहुंच गए Nahargarh Fort. जब राजा सवाई जय सिंह ने जयपुर की स्थापना की और उसे अपना निवास स्थान बनाया तो स्ट्रेटेजिकली ये पॉइंट बहुत ही उनके लिए इंपॉर्टेंट हो गया, क्योंकि ये हाइट पर है तो यहाँ से उनके सिटी पैलेस पर कम अच्छे तरीके से निगरानी रखी जा सकती थी, इसीलिए उन्होंने इस फोर्ट का निर्माण करवाया। साथ ही साथ ये एक, अगर आज के ज़माने में कहें तो ये एक टाइम पास जगह भी हुआ करता था। यहाँ पर राजा अपने रानियों के साथ आकर के थोड़ा सा क्वालिटी टाइम स्पेंड भी किया करते थे। तो चलिए हम लोग चलते हैं फोर्ट के अंदर और चलते हैं, आपको सारी कहानियाँ यहाँ की शेयर करते हैं।
Nahargarh fort के एंट्री के पास ही आपको शीश महल और वैक्स म्यूजियम भी देख सकते हो, जिसके लिए आपको अलग से एंट्री टिकट लेना पड़ेगा। Nahargarh Fort में आपको रेन वाटर हार्वेस्टिंग का एक बहुत ही शानदार सा नमूना देखने को मिलेगा। महल में होने वाले बारिश का सारा पानी इन पाइप्स के सहारे इस बावड़ी में आ जाया करता था, जिसे बाद में उपयोग में लाया जा सकता था। फोर्ट में ही आपको एक इमारत देखने को मिलेगा जिसका नाम है माधवेंद्र भवन। सवाई राम सिंह के मृत्यु के बाद सवाई माधव सिंह को मात्र 11 साल की उम्र में ही राजा बना दिया गया था, जिन्होंने इस माधवेंद्र भवन का निर्माण करवाया। इसमें प्रवेश करते ही हमें एक चौक देखने को मिलता है, जिसका उपयोग विभिन्न कार्यक्रम और त्योहारों को आयोजित करने के लिए किया जाता था।
आपको मैं बता दूं कि सवाई माधो सिंह की नौ रानियां थी, जिनके लिए उन्होंने नौ एक से दिखने वाले महलों का निर्माण करवाया था, ताकि रानियों के बीच आपसी मतभेद मत हो। इस भवन के सभी महलों को अलग अलग नाम दिया गया है, जैसे कि सूरज प्रकाश, चांद प्रकाश, आनंद प्रकाश, कुशल प्रकाश, लक्ष्मी प्रकाश, जवाहर प्रकाश और ललित प्रकाश। दिखने में आपको ये सात पैलेसेज लगेंगे, लेकिन एक्चुअली ये नौ पैलेसेज हैं। दरअसल सातवें पैलेस में दो और पैलेस है, जिन्हें कहते हैं रतन प्रकाश और बसंत प्रकाश, जो कि राजा के मुख्य रानियों के लिए या पटरानियों के लिए बनाए हुए थे। तो नौ महल रानियों के लिए नीचे और नौ महल रानियों के लिए ऊपर बनवाए गए थे। नीचे वाले महल रानियों के लिए विंटर पैलेस हुआ करते थे और ऊपर वाला महल रानियों के लिए समर पैलेस हुआ करता था। ये सामने वाला दसवां महल राजा के लिए बना हुआ था। नॉर्मली राजा का निवास सिटी पैलेस हुआ करता था, लेकिन in case of any attack राजा इस जगह पर सेफली आ सकते थे। साथ ही हाइट पर होने के कारण इस जगह से जयपुर के सिटी पैलेस पर नजर भी रखी जा सकती थी। अब हम लोग चलते हैं नौ रानियों में से एक के पैलेस के अंदर। ये रानी का विंटर पैलेस हुआ करता था और इसके ऊपर समर पैलेस हुआ करता था। ये जो कमरा हम देख रहे हैं ये रानी का किचन हुआ करता था। आप देख सकते हैं ये कितनी खूबसूरती के साथ बनाया गया है। इसमें यहाँ एक चिमनी भी बनाई गई है सो that यहाँ से धुआं डायरेक्टली ऊपर चला जाए। साथ ही यहाँ आप देख सकते हो कि सामान को रखने के लिए अलमारी और रैक्स भी बनाए गए हैं।
किचन के सामने वाला कमरा स्टोर रूम हुआ करता था। आप यहाँ पर देख सकते हो कि ढेर सारे यहाँ पर रैक्स बने हुए हैं जहाँ पर सामानों को स्टोर किया जा सकता था।
आप देख सकते हो रानी के दोनों तरफ बने हुए कमरों में दासियां रहा करती थी और बीच में रानी का कमरा हुआ करता था। रानी के कमरे में दीवारों पर फूल पत्तियों की सुंदर कलाकारी करके इसे बेहद खूबसूरत बनाया गया है। और जैसा कि मैंने बताया ये रानी का विंटर पैलेस हुआ करता था, इसलिए ही यहाँ पर उनके लिए एक फायर प्लेस भी बना हुआ है जिसकी मदद से कमरे को गर्म रखा जा सकता था। यहाँ पर रैक्स भी बने हुए हैं जिनके ऊपर सामानों को रखा जा सकता था। इस बेडरूम के बाईं ओर वाला कक्ष रानी का मेकअप रूम हुआ करता था, जहाँ पर रानी तैयार हुआ करती थी, और दाईं तरफ वाला कक्ष उनका डाइनिंग रूम हुआ करता था, जहाँ पर रानी भोजन किया करती थी। चलिए अब हम लोग ऊपर चलते हैं और देखते हैं रानियों के समर पैलेस को। इसके बाहर जो कड़े लगे हुए हैं उसमें गीले खसखस को लटका दिया जाता था ताकि इसके अंदर आने वाले हवाएं इससे छन कर ठंडी हो जाएं। यह किला समुद्र तल से 700 फीट ऊंचा है, इसलिए ही क्रॉस वेंटिलेशन होने की वजह से यहाँ बहुत अच्छी हवा आती है। साथ ही इन कमरों को चूना पत्थर से बनाया गया है, इसलिए एक्सट्रीम गर्मी में भी इस जगह ठंडक बनी रहती है। नीचे की तरह ही यहाँ भी दीवारों पर बहुत ही सुंदर सी चित्रकारी की गई है, जिसके कारण मैंने तो अपने कैमरे को टिकाकर बहुत सारी पिक्चर्स क्लिक करनी शुरू कर दी। यहाँ ऊपर भी कड़े लगे हुए हैं जिनमें कपड़े के पंखे टांगे जाते थे, जिन्हें दासियां डोरियों की मदद से खींचकर चलाया करती थीं। नीचे की तरह ही इस फ्लोर पर भी मेकअप रूम और भोजनशाला भी बना हुआ है। सेम स्ट्रक्चर ही सभी रानियों के महलों में देखने को मिलता है। फोर्ट में एक गलियारा भी बना हुआ है जो कि सभी रानियों के महलों को राजा के महल से कनेक्ट किया करती थी। इस गलियारे को केवल राजा ही यूज किया करते थे। राजा को जिस किसी रानी के पास जाना होता था वो उनके महल में इसी रास्ते से जाते थे और दूसरी किसी भी रानी को ये नहीं पता चलता था कि राजा किस रानी के पास गए हैं। जैसा कि मैंने बताया कि माधवेंद्र भवन चौक पे उस जमाने में कई प्रोग्राम्स और त्योहार हुआ करते थे, तो रानियां इन खिड़कियों से उन त्योहारों को देखा करती थी।
जैसा कि मैंने आपको एक महल दिखाया, वैसे ही सभी महल रानियों के लिए आइडेंटिकल थे, जिनमें से कुछ महलों को अभी पर्यटकों के लिए खोला हुआ है। ये हुआ करता था राजा का कक्ष। तैयार होने के लिए यहाँ एक आईना भी लगा हुआ है और इस जगह पर आपको बहुत ही सुंदर सी पेंटिंग्स देखने को मिलेंगी। राजा के महल के दूसरे भाग को अब एक रेस्टोरेंट के रूप में बदल दिया गया है, जहाँ पर आप फूड के साथ जयपुर के सुंदर नजारे को भी इंजॉय कर सकते हो। अब हम लोग आ गए हैं माधवेंद्र भवन के छत पे और नीचे जो रानियों के पैलेसेस मैंने आपको दिखाए उनके टॉप व्यूज आप यहाँ से एंजॉय कर सकते हो। डे टाइम में जयपुर सिटी और नाइट में स्पार्कलिंग जयपुर के शानदार नजारे भी आप यहाँ से देख सकते हो। नाहरगढ़ किले से जुड़ी एक स्टोरी भी सुनने को मिलती है, जिसके कारण इसे एक भूतिया किला माना जाता है। कहते हैं इस किले के निर्माण के समय दिन में बनवाई गई दीवारें हर एक रात को गिर जाया करती थी। राजा ने स्थानीय लोगों से पूछा तो पता चला कि कभी इस जगह पे नाहर सिंह भूमिया नाम के एक स्थानीय राजा हुआ करते थे, जिनकी आत्मा आज भी इस जगह पे भटकती है। लोगों ने बताया आप जब भी उनके नाम पर इस जगह निर्माण करवाएंगे तभी इस महल का काम कंप्लीट हो पाएगा, नहीं तो इसकी दीवारें ऐसे गिरती ही रहेंगी। तभी राजा माधो सिंह ने इस किले का नाम सुदर्शनगढ़ से बदलकर नाहरगढ़ किला रख दिया और उनके नाम पर यहाँ एक मंदिर का निर्माण भी करवाया। तो इसके साथ ही हमारी Nahargarh Fort की टूर खत्म होती है और अब हम लोग चलते हैं अपने रूम की ओर। साथ ही इस वीडियो को करते हैं हम लोग इसी जगह पर एंड। और अगर आपको ये जानना है कि क्यों मैं इस सुनसान से हॉन्टेड से रास्ते से जा रहा हूँ तो wait for my next video, जिसमें मैं जयपुर ट्रैवल की टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करने वाला हूँ। तो उम्मीद करता हूँ जयपुर के इन फोर्ट्स का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा तो like, comment and subscribe to my YouTube channel. मिलते हैं आपसे नए वीडियो में किसी नए जगह पर, तब तक के लिए सब्सक्राइब।